नमस्कार दोस्तों, buy sell signal software में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं। आज हम एनालिसिस करेंगे software कैसे काम करता है। अगर हमारे software के मुताबिक अगर सही ट्रेड मिलता है तो ही हम ट्रेड करते हैं, गलत सिग्नल पर हम ट्रेड नहीं करते हैं, क्योंकि बहुत सारे software के अंदर buy sell buy sell buy sell बन जाता है और आपको कंफ्यूज कर देता है कि कहाँ पर ट्रेड करे और ट्रेड करने के बाद भी कितना होल्ड करे और होल्ड करने के बाद भी कहाँ पर एग्जिट करे। ये सब बात इस software के अंदर अवेलेबल है, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर अगर सेल सिग्नल मिलता है तो सेल पर हम डायरेक्टली ट्रेड नहीं करेंगे कि ये ट्रेड अगर सही है तो ही हम ट्रेड करेंगे। तो ये सिग्नल हमारा परफेक्ट ट्रेड था, कंफर्म ट्रेड था। उसका रीज़न ये है कि सेल के पहले देखिए तो एक डाउन साइड ब्लू एरो लगा है, इसलिए ये सेल सिग्नल कंफर्म है। अब एग्जिट कहाँ पर करें तो यहाँ पर उसने एक ऊपर की साइड का एरो दे दिया, तब हम एग्जिट कर लेंगे। वैसी ही तरह यहाँ पर बाई सिग्नल दिया, बाई बाई में ट्रेड करे या ना करे वो कंफर्म ट्रेड है। वो उसका रीज़न क्या है कि बाई के पहले ये ऊपर की साइड का ब्लू एरो बना है, इसलिए ये बाई सिग्नल कंफर्म है। तो हमने यहाँ पर ट्रेड किया। अब एग्जिट कहाँ पर करे तो software ने यहाँ पर बोल दिया, ये डाउन साइड एरो दिया, तब आपको आपको यहाँ से एग्जिट कर लेना है। अब कभी-कभी software मार्केट बहुत ऊपर चला जाता है, तब क्या होता है, जब मार्केट रैली निकलती है, दो दिन तीन दिन चार दिन मार्केट ऊपर जाता है, तब software आपको कंटिन्यू बोलता रहता है कि होल्ड रखिए और ऊपर जाएगा। जैसे मैं एग्जांपल दे देता हूँ, यहाँ पर बाई सिग्नल दिया, बाई के पहले देखिए तो एक ऊपर की साइड का ब्लू एरो दिया, मतलब कि ये बाई सिग्नल कंफर्म ट्रेड है। अब आगे जाकर आपको होल्ड करवाता है, आपको सपोर्ट देता है, आपको कॉन्फिडेंस देता है, आपका प्रॉफिट इंक्रीज होता है। कैसे, यहाँ आपके आगे जाकर आपको बोला कि आप चिंता मत करिए, ये और ऊपर जाने वाला है। आगे आगे जाकर फिर से आपको यहाँ बोला कि होल्ड रखिए, मार्केट और ऊपर जाएगा। आगे जाकर फिर से आपको यहाँ बोला ये और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए, या फिर से बोला, लगभग पांच बार आपको बोल दिया है एक ही सिग्नल के अंदर सपोर्ट दिया है कि होल्ड रखिए, होल्ड रखिए, होल्ड रखिए, और ऊपर जाएगा, और ऊपर जाएगा, और ऊपर जाएगा। अभी प्राइस चल रही है four one seven four zero, अभी भी उसको लगेगा कि ये और ऊपर जाने वाला है, तो आपको क्या बोल देगा कि ये अभी भी ऐसा एक ट्रायंगल दे डाल देगा और आपको फिर से होल्ड करवाएगा। अगर उसको लगेगा कि एग्जिट होने का टाइम आ गया है तो आपको एक डाउन साइड एरो डालकर एग्जिट करवा देगा। हमारा दोनों सीट से वेरीफाई होता है, अगर डबल वेरीफाई होता है तो ये सिग्नल लंबा चलता है। ये डबल सीट से वेरीफाई ट्रेड था, उसका रीज़न ये था कि बाई के पे सीट नंबर टू के मुताबिक यहाँ ये वाइट कलर की जो ट्रेडिंग लाइन है उनसे मार्केट ऊपर है, उनसे मार्केट ऊपर चल रहा है और नीचे की दोनों रिबन क्या है ग्रीन में बनी हुई है। यहाँ भी देखिए तो सभी क्या है राउंड ग्रीन में बना हुआ था, तो इसलिए ये डबल सीट से वेरीफाई ट्रेड था। अगर डबल सीट से वेरीफाई ट्रेड होता है तो वो लंबा चलता है और उसमें टारगेट भी लंबा रहता है।
अगर आपको समझ में नहीं आता है, आपको डेमो देखना है तो मुझे कॉल कांटेक्ट कर सक-, कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा नंबर दिया गया है। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे कल के वीडियो में। और हमारे चैनल पर लाइव करते रहते हैं, डेली फ्री में सिग्नल प्रोवाइड करते हैं, तो आप हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।